Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys, Google Analytics four के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट डायमेंशन एंड मैट्रिक। या आप लोग इसको इस तरीके से समझ सकते हैं कि हम लोग डिफरेंसेस समझने वाले हैं कि एक डायमेंशन में और एक मैट्रिक में क्या डिफरेंस होता है, किस तरीके से हमको दिखती है। गाइस, ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी तक जो हम लोगों ने रिपोर्टिंग के लेक्चर्स देखे या जो रिपोर्टिंग के वीडियोज देखे वो वो रिपोर्ट्स थी गाइस जो ऑलरेडी गूगल एनालिटिक्स के अंदर होती है, या हम कह सकते हैं कि जो गूगल एनालिटिक्स बाय डिफॉल्ट जो रिपोर्ट्स है वो क्रिएट करके हमें दे देता है। बस उन रिपोर्ट्स की हम इंफॉर्मेशन हम लोग स्टडी कर रहे थे। इससे रिलेटेड हम लोगों ने चार पांच जो है वो वीडियोस कवर किए थे। गाइस, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि Google Analytics four Google Analytics three से या यूनिवर्सल एनालिटिक्स से कहीं ज्यादा डेटा को कलेक्ट करता है, बहुत ज्यादा डेटा को कलेक्ट करता है। बट वहां पर एक लिमिटेशन भी है कि गूगल एनालिटिक्स फोर उन सभी डेटा की आपको रिपोर्ट्स बना के नहीं देता है। गूगल एनालिटिक्स फोर में बाय डिफॉल्ट कुछ रिपोर्ट्स होती है जिनसे आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो, और अगर आपको फर्दर और ज्यादा जो रिपोर्ट्स हैं वो क्रिएट करनी, मतलब जो डेटा आ रही है उसको और अच्छे से स्टडी करना है, क्योंकि डेटा तो आ रही है गूगल एनालिटिक्स फोर के अंदर, बट अब आपको अगर रिपोर्ट्स क्रिएट करनी है तो उन डेटा के ऊपर बेस्ड आपको कस्टम रिपोर्ट्स जो हैं वो क्रिएट करनी होंगी और उसके हिसाब से फिर फर्दर आप स्टडी करोगे अपने रिपोर्ट्स की। तो जब कभी भी हम रिपोर्टिंग की बात करते हैं, जब कभी भी गूगल एनालिटिक्स के अंदर रिपोर्ट की बात होगी, उसका जो बिल्डिंग ब्लॉक्स है ना, जैसे एक जो रिपोर्ट बनती है वो किन चीजों से बनती है। हम बात करें कि ये बिल्डिंग बनी हुई है तो ये बिल्डिंग किस चीज से बनी हुई है? बिल्डिंग बनी हुई है ब्रिक से, ठीक है, सीमेंट लगा हुआ है, ब्रिक लगा हुआ है। तो एक बिल्डिंग की जैसे कि फाउंडेशन बनती है, उसके जो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं वो हैं ब्रिक और सीमेंट। उसी तरीके से अगर हम बात करें गूगल एनालिटिक्स के किसी भी रिपोर्ट की, तो जो भी रिपोर्ट गूगल एनालिटिक्स में बनती है वो आप ध्यान रखिए कि वो बिना डायमेंशंस एंड मैट्रिसेस के रिपोर्ट एक्चुअली नहीं बन सकती। तो अगर हमें रिपोर्ट बनानी है तो हमें डायमेंशन एंड मैट्रिसेस को ही यूज करना पड़ेगा। तो जब अभी मैं आपको आगे बताऊंगा, जब गूगल एनालिटिक्स फोर के अंदर हम लोग कस्टम रिपोर्ट्स बनाने के ऊपर जाएंगे, या हम लोग ये कह सकते हैं कि हम लोग और ज्यादा डेटा को स्टडी करने के लिए जब हम लोग रिपोर्ट्स को बनाने जाएंगे तो वहां पर हमें डायमेंशंस एंड मैट्रिसेस दिखेगी, है ना, कि आप इन डायमेंशंस और मैट्रिसेस को यूज करके अपने अकॉर्डिंग जो है जैसे भी आप रिपोर्ट बनाना चाहो बना लो। बट उससे पहले एक्चुअली हमें समझ में आना चाहिए कि डायमेंशंस एंड मैट्रिसेस क्या होती है, दोनों में क्या डिफरेंस है और किस तरीके से हम पहचानेंगे अगर हम बिगिनर हैं कि ये एक डायमेंशन है और ये एक मैट्रिक है। चलिए शुरू करते हैं। तो भाई यहां पर आप देख सकते हो कुछ तो पहले बेसिक डेफिनेशन है और उसके बाद जो है हमारे पास यहां पर एग्जांपल है। तो जैसे कि यहां पर मैंने लिखा हुआ है reports in analytics is actually made up of dimensions and matrices. तो ये चीज तो हम इग्नोर नहीं कर सकते। सेकंड चीज ये है कि dimensions are attributes of your data, मतलब आप अपने डेटा को किस बेसिस पे, राइट right, किस बेसिस पे आप अपनी डेटा को स्टडी कर रहे हो उसको बेसिकली डायमेंशन बोलते हैं, और वही जो होता है हमारी डेटा का एट्रीब्यूट होता है। अभी एग्जांपल हम लोग देखेंगे तो और ज्यादा चीजें आपको समझ में आएंगी। वहीं पर अगर हम लोग मैट्रिक की बात करें तो मैट्रिक जो होते हैं those are quantitative. Metric हमेशा क्वांटिटेटिव होती हैं। क्वांटिटेटिव हम उन चीजों को बोलते हैं या उस चीज को हम लोग क्वांटिटेटिव बोलेंगे जो बेसिकली नंबर्स के फॉर्म में रिप्रेजेंट हो सके, ठीक है। जैसे मैं आपके सामने दो एग्जाम्पल लेता हूं। मैंने आपसे बोला सिटी और सिटी के बाद मैं बोलता हूं आपसे सी टी आर, राइट। तो सिटी कैसे होगी? सिटी होगा लखनऊ, सिटी होगा जयपुर, ठीक है, सिटी होगी दिल्ली। तो सिटी जो है that is basically not represented in the form of number. City जो है वो नंबर के फॉर्म में नहीं रिप्रेजेंट हो रही है। तो ये एक क्वालिटेटिव अप्रोच है, क्वालिटेटिव, इसको हम लोग क्वालिटेटिव बोलते हैं। वहीं पर अगर कोई चीज नंबर के फॉर्म में रिप्रेजेंट होती है, जैसे सी टी आर मैं आपसे पूछूं क्लिक थ्रू रेट, तो आप बोलोगे सर तीन परसेंट, पांच परसेंट, चार परसेंट। इसी तरीके से आप बोलोगे कि हमारा सी टी आर जो है तीन परसेंट है, पांच परसेंट है, चार परसेंट है। तो कोई भी चीज जो नंबर के फॉर्म में रिप्रेजेंट हो सके that is basically quantitative, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव में क्या डिफरेंस होता है, तो जो चीज नंबर के फॉर्म में रिप्रेजेंट हो सके that is basically quantitative, और जो चीज नंबर के फॉर्म में नहीं रिप्रेजेंट हो सके वो हमारी क्वालिटेटिव होती है। फाइन, तो ये तो मेजर डिफरेंस है। और मैट्रिसेस हमेशा जो है वो क्वांटिटेटिव होती हैं, राइट right, अब यहां पर आ जाते हैं हम लोग एग्जाम्पल के ऊपर। तो देखो डायमेंशन के आगे क्या लिखा है मैंने, सिटी। मैट्रिक में क्या लिखा है मैंने, यूजर। और यहां मैट्रिक में एक और मैट्रिक का एक और एग्जांपल है, that is basically session. तो इसी टाइप की तो रिपोर्ट्स आप लोग देखते हो। एनालिटिक्स है क्या एक्चुअली? एनालिटिक्स हमारे ही कुछ क्वेश्चंस का आंसर है। फाइन, हमारी वेबसाइट पे कितने लोग आए, कब आए, किस एज ग्रुप के आए, क्यों आए, किस डिवाइस से आए, किस लैंडिंग पेज के ऊपर गए, क्या किया, कन्वर्जन किया है नहीं किया, किस बटन पे क्लिक किया, इन्हीं सारी चीजों का आंसर तो एनालिटिक्स देता है हमें। तो अगर एनालिटिक्स को एज अ टूल समझना चाहो तो आपके क्वेश्चन का आंसर है जो भी आपकी वेबसाइट के ऊपर या जहां पर भी आपने एनालिटिक्स का जो टूल है वो इंटीग्रेट किया हुआ है, उस पर जो भी इंटरेक्शंस हो रहे हैं उन्हीं इंटरेक्शन से जो क्वेश्चंस निकल के आते हैं ना, उन्हीं का आंसर है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि किस सिटी से कितने यूजर्स आए और एक्चुअली कितने सेशंस बने, तो इस टाइप से ही कुछ मुझे आप आंसर दोगे कि सिटी थी दिल्ली, दिल्ली सिटी से एक हज़ार यूजर्स आए और पंद्रह सौ सेशन बने। ये नंबर मैंने ऐसे ही हाइपोथेटिकल ले रखा है, ठीक है, रियल नंबर नहीं है। आपको तो केवल ये समझना है कि डायमेंशन और मैट्रिक में क्या डिफरेंस होता है। तो यहां पर आप देख रहे हो सिटी is basically dimension, ठीक है, किसके बेसिस पे हम स्टडी कर रहे हैं और क्या हम स्टडी कर रहे हैं। फाइन, तो सिटी के बेसिस पे हम लोग यूजर देख रहे हैं। आप देखो यूजर नंबर के फॉर्म में रिप्रेजेंट हो सकते हैं, तो user is basically a metric. इसी तरीके से अगर यहां पर एक और सी टी आर का हम एग्जांपल ले लें, C T R is basically a metric. चलो एक और एग्जांपल लेते हैं, यहां पर कन्वर्जन का एग्जांपल ले लें। तो आप मेरे को बताओ कन्वर्जन मैट्रिक होगा या डायमेंशन होगा? कन्वर्जन जो है वो मैट्रिक हो, क्योंकि कन्वर्जन कितने हुए मैं पूछूंगा, आप बोलोगे बारह हुए सर, पंद्रह हुए सर, बीस हुए सर, पच्चीस हुए, इतने कन्वर्जन हुए। तो कन्वर्जन एक्चुअली न्यूमेरिकल फॉर्म में रिप्रेजेंट हो सकते हैं। तो जब आप अपने हिसाब से रिपोर्ट्स बनाने जाओगे, या हम लोग कह लें कि जब कभी भी आप कस्टम रिपोर्ट्स बनाने जाओगे Google Analytics फोर के अंदर, तो रिपोर्ट तो यही है, है ना। रिपोर्ट क्या है? रिपोर्ट आपके कुछ क्वेश्चंस का आंसर है। तो यही तो इसी टाइप की तो रिपोर्ट है कि किस शहर से कितने यूजर्स आए, कितने सेशन बने, इसी टाइप के अलग अलग केसेस होंगे रिपोर्ट में। तो क्या डायमेंशन और मैट्रिक वहां एंटर नहीं करना पड़ेगा कि भाई मैं सिटी के हिसाब से सी टी आर स्टडी करना चाहता हूं, सिटी के हिसाब से सी टी आर स्टडी करना चाहता हूं, तो city is basically a dimension और सी टी आर जो है वो हो गया आपका metric. अब आप कहोगे ये एक रेंज मैंने पकड़ ली, एज की एक रेंज मैंने पकड़ ली कि बीस से पैंतीस साल, तो बीस से पैंतीस साल जो एज एक रेंज है that is basically a dimension. उसके बेसिस पे हम कन्वर्जन स्टडी करना चाहते हैं, सी टी आर स्टडी करना चाहते हैं, क्लिक स्टडी करना चाहते हैं, इंप्रेशंस हमारे कितने हुए वो स्टडी करना चाहते हैं, that is basically metric, जो बाकी की मैंने सारी चीजें बताई हैं। फाइन। उसी तरीके से यहां पर भी एग्जांपल लिखा हुआ है, डायमेंशन क्या है, एक डिवाइस, मोबाइल से कितने यूजर आए, कितने सेशन बने। तो क्लियर हो रहा है आपको कि डायमेंशन और मैट्रिक में क्या डिफरेंस है। यहां पर एक और मैंने एग्जाम्पल ले रखा है, that is basically एक तो डायमेंशन प्राइमरी डायमेंशन है, एक सेकेंडरी डायमेंशन है, ठीक है। अब इसको समझते हैं, दिल्ली सिटी से मोबाइल डिवाइस से कितने यूजर्स आए, एक क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। दिल्ली सिटी से लैपटॉप डिवाइस से कितने यूजर्स आए, तो अब ये प्राइमरी है, दिल्ली सिटी से अलग अलग डिवाइसेस की हम लोग बात कर रहे हैं। तो एक तो हमारी डायमेंशन ये हो गई, प्राइमरी डायमेंशन ये हो गई, और ये हमारी सेकेंडरी डायमेंशन हो गई कि हम लोग किन डिवाइसेस से लोग आए हैं इसको स्टडी करना चाहते हैं सिटी बेसिस पर, और उनके बारे में हमें ये इंफॉर्मेशन चाहिए, राइट right, हम आगे बढ़ा दें, जैसे मैंने एग्जांपल बताया था, सी टी आर कर लूं, कन्वर्जन कर दूं, यहां मैं क्लिक्स भी ऐड कर दूं, ठीक है, जैसे यूजर्स हो गया, फिर क्लिक्स हो गया, सेशंस हो गए, सी टी आर हो गया, कन्वर्जन हो गया, ये सारी चीजें मैं ऐड करता चला जाऊं तो ये कहां पर ऐड होगी, these are the metric, ठीक है। इधर क्या है, इधर हमारे जो है वो डायमेंशंस है, किस सिटी से किस डिवाइस से लोग आए। तो I believe अभी आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी, डायमेंशन क्या होते हैं, मेट्रिक क्या होते हैं। एनालिटिक्स में, रिपोर्टिंग में और कुछ है ही नहीं। वो बात अलग है कि कौन कौन से डायमेंशंस हैं और कौन कौन से मैट्रिक हैं, वो एक अलग चीज है, बट डायमेंशन और मैट्रिक को ही यूज करके एक्चुअली रिपोर्ट्स बनती हैं। तो अगर मैं आपसे कह दूं रिपोर्ट बनाओ, तो बनाने के लिए तो आपको डायमेंशन और मैट्रिक चाहिए होंगे, वहां पर वो सारी लिस्ट दी होगी आपको, उन्हीं को यूज करते जाओगे, रिपोर्ट बनाते जाओगे। आगे आने वीडियोस में हम लोग एक्सप्लोर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, जहां पर हम लोग इस चीज को देखेंगे किस टाइप से बिल्कुल स्क्रैच से हम लोग अपनी रिपोर्ट्स क्रिएट करते हैं। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो अगर पसंद आ रहा है, कोर्स आपको पसंद आ रहा है, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, डाउट है तो कमेंट करें, चैनल को दूसरे लोगों तक पहुंचाएं, शेयर करें, ताकि बहुत सारे लोग ऐसी प्लेलिस्ट का फायदा उठा सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.